नमस्कार, मेरा नाम है लव सिंह, आप देख रहे हैं INDIAN HORSES। और आज की इस वीडियो में हम आपको Bochaha MUZAFARPUR bihar में संपन्न हुए हॉर्स रेस चेतक प्रतियोगिता की फाइनल वीडियो दिखाने जा रहे हैं। हम आपको बता दें कि अभी माल्यार्पण का कार्यक्रम चल रहा है, जो स्वर्गीय अर्जुन राय जी की स्मृति में ये रेस कराई जाती है। उन्हीं का ये कार्यक्रम अभी पूरे परिवार के सदस्यों की तरफ से चल रहा है। मिनिस्टर रामसूरत राय जी अब रिबन काटकर और खेल का शुभारंभ करने जा रहे हैं और इसी के बाद रेस आरंभ हो गई। वीडियो पर आप लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आप समझ पाएंगे कि बोचहां मुजफ्फरपुर की ये रेस दिन प्रतिदिन आगे कैसे बढ़ती गई और क्यों इस रेस में इतने ज़्यादा घोड़े प्रतिभागी के तौर पर अब उतर रहे हैं। वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि किस प्रकार से कौन-कौन से पुरस्कार किन घोड़ों के लिए रखे गए हैं। अब वक्त आ गया है, सवार विकास यहाँ पर बाजी मार चुके हैं। MUZAFARPUR EXPRESS घोड़ा है, कयामत तो ला ही दिया है घोड़ा बोचहां मुजफ्फरपुर की फील्ड पर। दर्शकों का उत्साह और घुड़सवार के जीत की खुशी आप इस वीडियो में देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जश्न का माहौल जब आप खुद अपनी आंखों से फील्ड पर देखे रहते तो ये नज़ारा ही कुछ अलग था। हम बता दें कि इस रेस में प्रथम आने वाले घोड़े को मंत्री जी की तरफ से मोटरसाइकिल का इनाम प्रथम था, एक कप, दूसरे पर एलसीडी टीवी एक कप और तीसरे स्थान पर कूलर का पुरस्कार रखा गया था, उसके साथ एक कप भी था। और जो अन्य घोड़े प्रतिभागी बने फाइनल राउंड के लिए, उनको विशेष पुरस्कार के तौर पर फैन पुरस्कार में उन्हें दिया गया और सम्मानित किया गया। ये जनता है Bochaha MUZAFARPUR bihar की। अभी आप देख रहे हैं एक बार फिर से घोड़ा है MUZAFARPUR EXPRESS, सवार है विकास यादव, इस घोड़े के ओनर है Harvansh rai MUZAFARPUR bihar से। हम आपको बता दें कि दिन प्रतिदिन ये रेस यूं ही नहीं बढ़ते आगे चली गई। इस रेस के जो मेंटर हैं सुभाष राय जी, उन्होंने इस रेस को सुधारने में अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है, क्योंकि उन्होंने प्रत्येक वर्ष नियमों के साथ अनदेखी नहीं की। प्रत्येक वर्ष उन्होंने नियमों पे खास तौर पर ध्यान रखा और साल दर साल नियम को सख्त करते गए और खुद भी अपने अनुभव से उन्होंने उन घोड़ों को लगातार दो या तीन वर्षों से बाहर किया जो चाल में गलत चलकर और इस चेतक प्रतियोगिता में स्थान हासिल किए हों, उन्हें सख्त निर्देश के साथ खेल से बाहर कर दिया गया। ये सराठी की जनता है, Bochaha MUZAFARPUR bihar की जनता है, जो अपने जिले के घोड़े को जी, जीत जाने की खुशी में उत्साह मना रही है। अजय राय जी यहाँ पर मौजूद हैं, सुभाष राय जी भी यहाँ पर मौजूद हैं। माल्यार्पण का कार्यक्रम चल रहा है, विजेता को ट्रॉफी दी जा रही है मोटरसाइकिल। अजय राय जी जो MUZAFARPUR EXPRESS घोड़े के मालिक हैं। हम आपको बता दें कि माननीय मंत्री जी, राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री बिहार सरकार के द्वारा ये चेतक प्रतियोगिता प्रत्येक वर्ष कराई जाती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं मधु यादव को पुरस्कार दिया जा रहा है। इनका घोड़ा भी यहाँ पर तृतीय स्थान पाया। सवार हीरा यादव को आप देख रहे हैं। अब आप फिर से एक बार अजय राय को देख रहे हैं जो अपने मुजफ्फरपुर घोड़े पर सवार होकर ट्रॉफी लेने के लिए आ रहे हैं। यहाँ मंत्री जी के द्वारा ये सख्त निर्देश और आग्रह किया गया उन घोड़े मालिकों से कि प्रत्येक घोड़े मालिक अपने अपने घोड़े पर घुड़सा घुड़सवारी करते हुए आएँ और वो कप लें। ये अच्छी चीज़ है क्योंकि लोग कई बार केवल घोड़े को ही जान पाते हैं, उसके मालिक को नहीं देख पाते हैं। और यहाँ पर मंत्री जी के द्वारा और आए हुए विशेष अधिकारियों के द्वारा जो बिहार में उच्च पदों पर विराजमान है, उनके द्वारा ये पुरस्कार वितरित किया गया। सभी का दृश्य आंखों देखा हाल आप देख रहे हैं। अब चंद मिनटों में फाइनल चक्र शुरू होने वाला है। अजय राय जी को एक बार फिर से देख रहे हैं जो अपने MUZAFARPUR EXPRESS के साथ जीत की खुशी यूं ही मनाते हुए फील्ड पर भ्रमण कर रहे हैं। वैसे मैं बता दूं कि ये चेतक प्रतियोगिता काफ़ी अच्छी रही। अब फाइनल का चक्र शुरू हो चुका है। चार सेमीफाइनल के राउंडों से आठ घोड़े प्रतिभागी बने। झंडी के गिरते ही सभी घोड़े आगे की तरफ बढ़ने लगे। हम आपको बता दें सवार मेघू और सवार गोरख सबसे आगे चले, सवार हीरा यादव सबसे पीछे चले और सवार विकास चौथे नंबर पे थे और उसी के साथ अन्य घोड़े भी प्रतिभागी के तौर पर आगे बढ़ने लगे। अभी आप देख रहे हैं सवार विकास MUZAFARPUR EXPRESS के साथ आगे चल रहे हैं, दूसरे पर प्रवीण राय मुखिया के साथ गोरख हैं और भी तमाम सारे घोड़े पीछे से आ रहे हैं। सवार एजाज को मैं बता दूं कि उत्तर प्रदेश इलाहाबाद से ये घोड़ा लेकर पहुंचे थे। इनकी भी स्टार्टिंग स्लो रही, लेकिन धीरे धीरे ये बढ़त बनाकर और काफ़ी आगे निकल गए। और जो मुख्य तौर पर लड़ाई रही प्रथम और सेकंड की, वो सवार एजाज और सवार विकास में ही रह गई। अन्य घोड़ों से लगभग मैं मानता हूं तो 15 से 20 मीटर की लीड पे ये घोड़े चलने लगे और एक अच्छी खासी लड़ाई इन दोनों घोड़ों में पांच राउंडों में देखने के लिए मिली, जो लास्ट तक चलती रही। कभी सवार एजाज आगे होते थे, कभी सवार विकास, और दर्शकों के लिए ये लुत्फ उठाने का भरपूर मौका था। मंत्री जी के द्वारा बार बार अनाउंसमेंट ये किया जा रहा था कि चाल में चलें, चाल न तोड़ें। सवार आप गोरख को देख रहे हैं जो अभी तीसरे स्थान पर फाइट कर रहे हैं। यहाँ आप देख रहे हैं कि फिर से सवार विकास और सवार एजाज में लड़ाई लगी है। 25 नंबर बैच का घोड़ा तीसरे स्थान पर है, बाकी अन्य घोड़े अपने आप में पिछड़ते जा रहे हैं, अच्छे चाल वाले घोड़े। फिर से लोग बढ़त बनाने का प्रयास कर रहे हैं। मधु यादव के घोड़े से सवार हीरा यादव भी काफ़ी लेट शुरुआत की है, लेकिन धीरे धीरे हर जैसे खेल में और हर प्रतियोगिताओं में हुआ है वही चीज़ यहाँ भी दोहराई गई और सवार हीरा यादव लास्ट के चक्करों में से आकर और बढ़त बना ली। एक बार फिर से सवार एजाज और सवार विकास की लड़ाई देख रहे हैं। MUZAFARPUR EXPRESS है, जब चलता है तो तूफान ही मचाता है। एक बार फिर सवार विकास यादव एक अच्छी खासी लीड अब धीरे धीरे बना रहे हैं। मेघू सवार दूसरे स्थान पर चल रहे हैं। कुणाल कुमार का घोड़ा है बिहार से।
और सवार वीरेंद्र सिंह और भी काफ़ी सारे लोग हैं जो पीछे अपनी लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं। उनकी भी लड़ाइयाँ बहुत ही महत्वपूर्ण थी इस रेस में। मैं आपको बता दूं कि इस चेतक प्रतियोगिता में ऐसे घोड़े फाइनल के राउंड में प्रतिभागी बने कि कौन घोड़ा जीतता है ये किसी को अनुमान लगा पाना मुश्किल था। मैंने दर्शकों के बीच से या लोगों से काफ़ी सारे ऐसे लोगों से बात की और सुना, जिन घोड़ों पे लोगों का आकलन था वो पूरी तरह से इस रेस में फेल हुए। कि फेल कहना थोड़ा सा गलत हो जाएगा, पीछे रह गए। फाइनल में जो भी आया है वो सेमीफाइनल राउंड जीत कर ही आया है। अब आप देख सकते हैं फाइनल चक्र लास्ट वाला है और इसमें भी मैं आपको बता दूं कि पांचवें चक्र में ही सिर्फ पहले और दूसरे को छोड़कर पीछे के दो स्थान क्लियर हो गए थे और सवार विकास अब सबसे आगे चल रहे हैं। हम आपको बता दें तो यहाँ इलाहाबाद के घोड़े की चाल में थोड़ी सी त्रुटि पाई गई, जिसकी वजह से कमेटी ने इन्हें बाहर कर दिया गया और पहला स्थान मिला Harvansh राय MUZAFARPUR bihar के घोड़े को, MUZAFARPUR EXPRESS घोड़े को। और इस घोड़े के पर घुड़सवारी कर रहे थे Sawar vikash yadav. दूसरे पे एजाज पहुंचे पर फाउल हो गए थे, इसीलिए कुणाल कुमार समस्तीपुर बिहार के घोड़े को दूसरा स्थान मिला। सवार मेघू घुड़सवारी कर रहे थे। तीसरे स्थान पर मधु यादव चौसा के घोड़े को स्थान मिला, जिसपे हीरा सवार घुड़सवारी कर रहे थे। यही थी इस रेस की हालचाल। तो आप भी वीडियो को लाइक करके और कमेंट में ये लिखकर हमें बता सकते हैं कि आपको बोचहा मुजफ्फरपुर की ये रेस इस वर्ष कैसी लगी और जो मंत्री जी के द्वारा इस बार व्यवस्थाएं दी गई थी वो काफ़ी अच्छे तरीके से, सुव्यवस्थित तरीके से इस बार हर एक चीज़ों का ध्यान रख के व्यवस्था यहाँ पर दी गई। सारी चीज़ों की निगरानी सुभाष राय जी के द्वारा कराई जाती है और वही इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं। मुझे उम्मीद है कि बोचहा मुजफ्फरपुर की रेस आपको पसंद आ रही होगी। अगले साल मैं समझता हूं कि इससे भी ज़्यादा और बढ़ चढ़ कर घोड़े लेंगे। मुझे दुख तो इस बात का है कि उत्तर प्रदेश के तमाम ऐसे घोड़े मालिक हैं जिनके घोड़े बिहार में नहीं पहुंच रहे हैं और उत्तर प्रदेश की ऐसी कोई चेतक प्रतियोगिता नहीं है जिसमें हमारे बिहार से घोड़े उन रेसों में प्रतिभागी बनने के लिए न पहुंचते हो, चाहे वो रेस उत्तर प्रदेश में कहीं भी हो रही हो, सभी बिहार के घोड़े वहां पहुंचते हैं। इसीलिए मेरा एक बार फिर से उन सभी घोड़े मालिकों से आग्रह है, उत्तर प्रदेश के उन सभी अश्वपालकों से अनुरोध है कि कृपया करके बिहार की चेतक प्रतियोगिताओं में पहुंचें, क्योंकि अगर बिहार के घोड़े आपकी चेतक प्रतियोगिताओं में नहीं पहुंचेंगे तो वो लड़ाई और वो रुतबा किसी भी रेस का अगर घोड़े कम जुटते हैं या बाहर से घोड़े आके फाइट नहीं करते हैं तो नहीं बन पाएगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत।